मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के आदेश पर अवैध रेत माफियाओं के खिलाफ कार्रवाई का सिलसिला जारी है। इसी कड़ी में शिवपुरी जिले के पिछौर वन विभाग ने बड़ी कार्रवाई करते हुए रेत एवं पत्थरों का अवैध उत्खनन करते तीन ट्रैक्टर ट्रॉलियों को जब्त किया है। दरअसल अवैध खनन के खिलाफ एक विशेष मुहिम चलाई जा रही है। इसी दौरान सोमवार को जंगल गश्ती के दौरान वन परिक्षेत्र से अवैध रूप से रेत एवं पत्थर के खंडे का अवैध व्यापार रेत माफियाओं द्वारा किया जा रहा था। सूचना के आधार पर वन विभाग की टीम ने कार्रवाई करते हुए मौके से वाहन जब्त कर मामले की जांच शुरू कर दी है। वहीं रेंजर अनुराग तिवारी का कहना है कि अवैध खनन माफियाओं के खिलाफ लगातार कार्रवाई जारी रहेगी।
वन विभाग पिछोर द्वारा एक बड़ी कार्रवाई को अंजाम दिया, क्या कुछ कहेंगे इस बारे में?
अवैध उत्खनन के विरुद्ध लगातार एक मुहिम चलाई जा रही है, जिसमें आज सुबह जंगल गश्ती के दौरान दो ट्रैक्टर रेत के अवैध उत्खनन करते हुए, एक खंडे का अवैध उत्खनन करते हुए वन परिक्षेत्र पिछोर में जब्त किया गया। एक ट्रैक्टर रेंज करेरा में भी अवैध उत्खनन करते आज की मुहिम में मेरे द्वारा जब्त किए गए हैं। इस प्रकार कुल तीन रेत और एक खंडे का ट्रैक्टर जब्त किया गया है।
सर, किस तरह ये कार्रवाई चलती रहेगी और लोगों को किस तरह ये रेत माफियाओं पर फर्क पड़ेगा?
अवैध उत्खनन के खिलाफ लगातार मुहिम चलाकर इनकी कमर तोड़ी जाएगी और लगातार कार्रवाई जारी है।
सर, पहले भी प्रदेश में जो है आपके द्वारा सबसे ज़्यादा कार्रवाई की गई थी, इस बार भी क्या ऐसा ही रहेगा?
सा, शासन का कार्य लगातार हम लोग ईमानदारी और निष्ठा से करते रहेंगे ताकि अवैध उत्खननकर्ताओं पर लगाम लगाई जा सके।
चलिए सर, धन्यवाद।
शिवपुरी से कपिल मिश्रा की रिपोर्ट।